नमस्कार, मैं हूं राजेश कुमार, mirror Media पोलखोल में आपका स्वागत है। अभी हम खड़े हैं पांडरपाला वार्ड नंबर 18 में और यहां पे आपको बताएंगे, जनता से रूबरू होंगे और बताएंगे कि यहाँ पे किस तरह की समस्या है। आपको बता दें कि यहाँ पिछले तीन चार महीनों से बिजली की सबसे बड़ी समस्या है और इस समस्या को लेकर के यहाँ के ग्रामीण काफ़ी परेशान हैं। तो आइए हम बात करते हैं यहाँ के ग्रामीणों से और जानते हैं कि क्या कुछ समस्या है और इस समस्या से ये कब तक परेशान है। जी बताइए।
हाँ सर, यहाँ जो है पोल गाड़ दिया है और कनेक्शन नहीं किया गया है, बल्कि उन लोग जैसे कुछ रुश्वत भी लिया है। उसके बावजूद आज तक जो है चार महीना हो गया हम लोग अंधकार से, बल्कि जैसे कोई कोई जैसे बाँस के इसे लाइन टान के काम चला रहे हैं।
चलिए, पिछले चार महीने से बिजली की समस्या है और बिजली की समस्या के लेकर के यहाँ के लोग जो है काफ़ी परेशान है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पोल गड़ा हुआ है, लेकिन हम कैमरा पर्सन से कहेंगे कि जैसा एक बार दिखाएं पोल की तरफ कि पोल यहाँ पे गड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पे लाइन नहीं आया है और जिसके वजह से यहाँ के ग्रामीण जो है काफ़ी परेशान है। तो आइए हम कुछ लोगों से और भी बात करते हैं और जानते हैं कि लगातार आप लोग जो है यहाँ के जनप्रतिनिधि विकास की बात करते हैं। हम विकास के मुद्दे, विकास को लेकर के पानी, बिजली और जो है सड़क, ये बहुत ज़रूरी है, लेकिन आप लोग पिछले तीन महीने से बिजली की समस्या के लेकर काफ़ी परेशान है। यहाँ का स्थानीय जो विधायक है, यहाँ के जो स्थानीय पार्षद है, वो क्या कुछ इस तरह का पहल कर रहे हैं?
हमारा कहना है कि बिजली जो है और पानी और ये सड़क का जो है काम नहीं हो हो सका है। समझिए हमारे पास वार्ड नंबर अठारह में जो है dhanbad का जो वार्ड नंबर अठारह में पांडरपाला पांडरपाला बदरू बागान में ऐसा कोई काम अभी नहीं हुआ है। रास्ता बना हुआ छूटा हुआ है, पोल गाड़ दिए हैं और वो कनेक्शन नहीं किए हैं, तार नहीं लगाए हैं और काम आधा करके आधा छोड़ के चले गए हैं। दो से तीन महीना हो गया है, ऐसा कोई काम नहीं हुआ है। अगर 18 पोल में से 10 पोल में कनेक्शन है तो 8 पोल में कनेक्शन नहीं हो सका है। पोल जो है ऐसे खड़ा खड़ा है और लाइन जो है किसी में है किसी में नहीं है, कनेक्शन नहीं हुआ। हमारे यहाँ वार्ड नंबर 18 में जो है लिखित में तुरु से लिखित तुरु से दिया गया है, ये एसडीओ को दिए गया है।
एस डी ओ को
तो वहाँ हम लोग गए तो बोले हो जाएगा, ऐसा बोल रहे थे,
आश्वासन दिया।
तो आप आपने देखा कि लगातार चार महीने से लोग यहाँ पे काफ़ी बिजली की समस्या के लेकर परेशान है, लेकिन लगातार इनके द्वारा बिजली विभाग के जो बड़े अधिकारी हैं उनसे मुलाकात की गई, लगातार लिखित शिकायत की गई, उसके बावजूद भी इनको जो है लगातार आश्वासन मिल ही रहा है और कहा जा रहा है कि जल्द ही काम हो जाएगा, लेकिन पिछले चार महीने से अभी तक बिजली की समस्या बनी है और लोग काफ़ी परेशान है।
आश्वासन दिए हैं।
तो आइए कुछ लोगों से हम और भी बात करते हैं। जी बताया जाए।
बोलना का जो देख रहे हैं आप लोग, जो आपका यहाँ मेन होगी आपका पानी का व्यवस्था, पानी का कोई व्यवस्था नहीं है। टाइम नल जो आपका दिया गया है नगर निगम की ओर से, उनका कोई व्यवस्था नहीं है। और आपका दूर दूर से लोग पानी लाने जाते हैं। प्लस आपका जो आपका बिजली का तो प्रॉब्लम है ही है। बहुत मुद्दत के बाद आपका अठारह पोल गाड़ा गया, जिसमें से आपका दस पोल ओके है, कनेक्शन टोटल पोल में दिया गया, पर आपका आठ पोल में न्यूट्रल फेल है। जाते हैं सर के पास, बोलते हैं ठीक है हो जाएगा, इनके पास जाइए उसके पास जाइए, तो सब तरफ दौड़ के लास्ट में हम लोग हमें अंधेरे में गुजारे। जो भी एक पोल है जहाँ डेढ़ सौ कनेक्शन है, बाकी वो पोल में अगर बाकी पोल में कनेक्शन हो जाने से जहाँ से हम लोग कम से कम डेढ़ कोयल तार लग जाता है।
यहाँ के जनप्रतिनिधि क्या कर रहे हैं?
पोल में कलेक्शन है भी नहीं।
जनप्रतिनिधि का, का सब कुछ आपका जनप्रतिनिधि तो सब कुछ प्रयास कर रहे हैं आप यहाँ का, मगर कुछ सफलता नहीं मिल रहा।
यहाँ पर का यहाँ
लापरवाही दिख रही है।
लापरवाही तो बहुत लापरवाही है।
तो आपने देखा कि इनका कहना है कि जनप्रतिनिधि तो है, चुनाव के वक्त आते हैं, कई तरह के विकासी विकास को लेकर के लुभावने वादे भी करते हैं, लेकिन उस लुभावने वादे को लेकर के कहीं न कहीं जो यहाँ के जनप्रतिनिधि है वो फेलियर दिख रहे हैं। और लगातार यहाँ पे जो है वार्ड नंबर 18 में हम खड़े हैं, यहाँ पर पानी की समस्या, सड़क की समस्या और सबसे बड़ी बात है कि लोग यहाँ पे अंधकार में रह रहे हैं। पिछले चार महीनों से यहाँ पे बिजली की समस्या जो बनी है, बच्चे के पढ़ाई नहीं हो पा रही है बिजली की लेकर के, और यहाँ पे लोग महिलाओं को काफ़ी दिक्कत होती है खाना बनाने में। तो आइए कुछ महिलाएं हम उनसे ही बात करते हैं। जी बताया जाए किस तरह की समस्या है?
यहाँ पे बहुत दिन से पोल खड़ा हुई है, लेकिन लाइन का कोई सुविधा नहीं है, ना पानी का ना रास्ता का। पोल कहीं पे हम लोग गड़वाना चाहते हैं तो यहाँ पर कई दो पब्लिक भी ऑब्जेक्शन देते हैं, इसीलिए हम लोग का लाइन नहीं आ पा रहा है। इसी कारण एगो में दो में पोल में केबल भी नहीं आया।
बिजली विभाग में आप लोग गए थे इसकी शिकायत को लेकर के क्या कुछ?
शिकायत लेकर के जाते हैं, कुछ नहीं होता है। यहाँ पर ठेकेदार आते हैं, पैसा वैसा लेते हैं और लेके चले जाते हैं, कुछ करते नहीं हैं, कुछ करते नहीं हैं यहाँ पे बस।
तो आपने देखा कि यहाँ पर कहीं न कहीं बिजली के जो अधिकारी हैं उनकी लापरवाही साफ झलक रहा है। आइए कुछ लोग हैं, हम उनसे ही बात करते हैं। जी बताया जाए किस तरह की समस्या से परेशान हैं आप लोग?
सर समस्या से तो बहुत परेशान है। सबसे पहले बात है कि यहाँ बच्चों के लिए एक स्कूल का व्यवस्था होना ज़रूरी है। कोई स्कूल भी यहाँ पर नहीं है जो बच्चा अशिक्षित है, इधर उधर घूमता है। और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बैठ के फालतू में टाइम नशाखोरी यहाँ करते रहते हैं और इसका बहुत प्रभाव पड़ रहा है। प्रशासन भी इस पर ध्यान दे, हम यही कहेंगे।
बिल्कुल, एक तरफ सरकार बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा लगाती है, लेकिन यहाँ कहीं कहीं जो है पांडरपाला वार्ड नंबर 18 का बच्चे हैं वो शिक्षा से वंचित है, ये भी इस मामला सामने आया है। तो कुछ महिला है, हम उनसे ही बात करते हैं और जानते हैं कि किस तरह की समस्या से आप लोग जूझ रहे हैं।
समस्या तो यहाँ बहुत है। पानी की सुविधा है, नहीं मिल पा रहा है। पानी के लिए बच्चा का स्कूल सही से नहीं है यहाँ। जो बच्चा लोग हम लोग सही से है ना, शिक्षित नहीं दे पा रहे हैं।
बिजली के लेकर किस तरह परेशानी दिख रही है आपको?
बिजली ले लेके बहुत परेशानी है, क्या बोले।
कब से परेशान हैं?
जब से छः महीने साल भर से।
अच्छा, यहाँ का जो पार्षद है, वार्ड नंबर 18 का जो पार्षद है, उनको
वो वो कुछ नहीं करते हैं, कुछ नहीं करते हैं।
वो आते ही नहीं है।
कब
सिर्फ चुनाव के वक्त आते हैं।
जी।
तो आपने देखा कि यहाँ के जो जनप्रतिनिधि है, जो वार्ड के जो जनप्रतिनिधि है, यहाँ के जो पार्षद जो होते हैं वार्ड के, वो आते तो हैं लेकिन चुनाव के वक्त आते हैं और अपनी जो है विकासी वादे का लुभावने दे करके यहाँ से चले जाते हैं, लेकिन विकास के नाम पर यहाँ पर जीरो बटा जीरो कुछ नहीं है। और पिछले चार महीने से यहाँ पे जो है लोग बिजली से परेशान है, सफाई की व्यवस्था नहीं है, यहाँ पे सड़क नहीं है, बच्चे के एजुकेशन के लिए स्कूल नहीं है, तो कई तरह की समस्या है और यहाँ के जनप्रतिनिधियों को भी ध्यान देने की जरूरत है। तो आइए कुछ लोगों से और भी हम बात करते हैं, जानते हैं कि लगातार यहाँ पे अभी हम वार्ड नंबर 18 में खड़े हैं, किस तरह की समस्या है?
यहाँ वार्ड पार्षद जब से बना है झांकी मारने तक नहीं आता। यहाँ का वार्ड पार्षद को जब वोट आता है तब आते हैं, वोट लेने का समय वोट लेते हैं चले जाते हैं। ना रोड का समस्या हल होता, ना बिजली का, ना पानी का, ना नाली का, ना यहाँ मिडिल स्कूल है, ना हाई स्कूल है। एगो सरकारी स्कूल है, कभी खुलता है कभी बंद होता है इमामबाड़ा पे। सब में लापरवाही है सरकार का। पोल भी है तो अधूरा है, नली भी है तो
यहाँ के जन जनप्रतिनिधि क्या कर रहे हैं?
यहाँ का जनप्रतिनिधि जाते हैं लेकिन हो जाएगा हो जाएगा, हम लोग सब मिल के कोशिश करते हैं। मुखिया यहाँ का सपोर्ट भी नहीं करते हैं, पूछने तक नहीं आते हैं। हम लोग एसडीओ पे दिए हैं लिखित शिकायत और भूलिम भी दिए हैं। अभी तक पोल का काम नहीं हुआ, ना पोल लगा ना बिजली लगा। जो पोल लगा उसमें तार भी नहीं डाला गया। यहाँ
कब से आप लोग आप लोग को बिजली नहीं मिल रहा है?
छः महीना साल भर हो गया, अभी तक काम हुआ नहीं। लोग दूर दूर से बांस पे, खुट्टा पे, खंबा पे गाड़ गाड़ के तार लाते हैं।
तो आपने सुना कि लगातार जो है यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हो, चाहे वो विधायक हो या सांसद हो या या तो यहाँ के स्थानीय वार्ड कमिश्नर हो, कोई भी इस क्षेत्र को ध्यान नहीं देता है, जिसके वजह से यहाँ के जो ग्रामीण काफ़ी परेशान है। यहाँ पे स्कूल की व्यवस्था नहीं है, बच्चे शिक्षा से वंचित हैं, यहाँ पे सड़क की सुविधा नहीं है, पानी की सुविधा नहीं है, कचरे का अंबार लगा हुआ है, काफ़ी समस्या है यहाँ पे। और लगातार जो है लोग यहाँ से वार्ड नंबर 18 का जो लोग हैं काफ़ी यहाँ पे दुखी हैं और पीड़ित है। जी आप बताएं।
हाँ जी, बहुत गरीबी है यहाँ पे, आदमी लोग बहुत परेशान हैं, है कि नहीं।
गरीबी बहुत
बच्चा शिक्षित नहीं है, मेन बिजली प्रॉब्लम, पानी प्रॉब्लम, पानी के लिए बहुत दूर दूर से लाना पड़ता है, चार किलोमीटर पाँच मीटर दूरी से जाकर पानी लाना पड़ता है।
बहुत ज़्यादा नाला का हाँ, बच्चे लोग को सही से सुविधा नहीं
सब यहाँ अंधकार में जी रहे हैं अभी।
दिक्कत में जी रहे हैं।
तो आपने देखा कि ग्रामीणों का कहना है कि लगातार जो है चार महीने से बिजली नहीं होने के कारण से काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। बच्चे शिक्षा नहीं पा रहे हैं, महिलाएं खाना नहीं बना बना पा रही है और कई तरह का यहाँ पे सुविधा से लोग वंचित है।
और ऐसा बात नहीं
विकास की बात दावे तो करते हैं लोग, लेकिन विकास से यहाँ के लोग वंचित हैं और काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है इन लोगों को। अब लोग लगातार यहाँ पे जो जनप्रतिनिधि होते हैं वो चुनाव के वक्त में आते हैं और काफ़ी लोगों को ये विकासी लुभावने देते हैं और उनसे वादा करते हैं कि आपकी सड़क बना देंगे, आपको पानी की सुविधा देंगे, बिजली की सुविधा देंगे, लेकिन इन सारी सुविधाओं से लोग यहाँ पे वंचित है।
गरीबी का ऐसा होता नहीं है।
और 18 नंबर का जो लोग है, वार्ड नंबर 18 का जो लोग है, वो काफ़ी यहाँ पे परेशान है। और देखने वाली बात है कि दो महीना बाद फिर से नगर निगम का चुनाव होना है और फिर से इस चुनाव में जनप्रतिनिधि आएंगे और लोगों से गुहार लगाएंगे कि आपको विकास की सुविधा देंगे, लेकिन इस बार लोगों का कहना है कि इस बार जो है जो भी जनप्रतिनिधि आएंगे उनको वोट नहीं दिया जाएगा, उनके वोट को बहिष्कार किया जाएगा।
नहीं देंगे हमारे वोट काहे देंगे हम लोग को कुछ नहीं मिला, दिए नहीं रहे सरकार तो नहीं देंगे।
तो आइए कुछ महिला और भी है, हम उनसे बात करते हैं कि यहाँ पे वार्ड नंबर 18 में किस तरह की समस्या है और इस समस्या से ये कितने परेशान हैं।
जो जो सही है
यहाँ पे ना सप्लाई पानी है, ना बच्चे लोग को आंगनबाड़ी है, ना ही बिजली का ना सही से कनेक्शन किया हुआ है, ना स्कूल है।
ना स्कूल है
सरकारी स्कूल एक होना चाहिए और ना आंगनबाड़ी है।
आंगनबाड़ी बेवजियारी से
अभी दो महीना बाद फिर से चुनाव होना है नगर निगम का, क्या लग रहा है कि इस बार फिर से वोट देंगे आप?
नहीं, इस बार हम किसी पे नहीं देंगे वोट।
वोट का बहिष्कार करेंगे?
बहिष्कार, हाँ, नहीं देंगे।
नहीं देंगे, नहीं देंगे, चाहे जो हो जाए।
क्या है कि सब जीतता है और अपना काम करता है, गरीब क्यों वोट देता है? अपना फ़ायदा के लिए। कुछ फ़ायदा हो ही नहीं रहा तो हम लोग क्यों करेंगे?
लेकिन हम लोग कुछ फायदा मिलबे नहीं करता है तो कहे देंगे।
जब हम लोग ऐसे भी सड़ना है तो हम लोग ऐसे ही रहेंगे।
तो आपने देखा कि यहाँ के जो ग्रामीण काफ़ी आक्रोश में है और इनका कहना है कि लगातार चुनाव के वक्त जो है जनप्रतिनिधि आते हैं और काफ़ी विकास विकास को लेकर के जो वादे करते हैं, लेकिन उन वादों पर खरा नहीं उतरते हैं, जिसका वजह है कि आज पानी की समस्या वार्ड नंबर 18 में, सड़क की समस्या और पिछले चार महीने से बिजली की सबसे बड़ी समस्या है, जिससे यहाँ के ग्रामीण काफ़ी परेशान है। अब देखने वाली बात है कि mirror media पोल खोल के बाद सभी वार्डों का निरीक्षण कर रही है और इस पोल खोल के बाद यहाँ के जनप्रतिनिधि जागते हैं या इसी तरह ग्रामीण इन समस्या का जो है समस्या को लेकर झेलते रहेंगे। कैमरामैन अभिषेक के साथ Rajesh Kumar, mirror media news, Dhanbad.